बिहार पंचायत चुनाव को लेकर आज होगा अधिसूचना जारी। बिहार पंचायत चुनाव की सरी सभी तैयारी हुई पूरी। बिहार में नियोजित शिक्षकों के तबादले का मामला लटका, अब अगले वर्ष होने की संभावना। आज हो सकती है बिहार कैबिनेट से बिहार के नियोजित शिक्षकों का वेतन का मुहैया, यानी कि कह सकते हैं पीएम ने जातीय जनगणना की मांग नकारी नहीं है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का बड़ा बयान। बिहार के सभी दल बोले जातीय जनगणना राष्ट्र हित में जरूरी। एपीओ के पीटी रिजल्ट को संशोधित करे बीपीएससी, हाईकोर्ट का बड़ा निर्देश। समय समय पर के उठती है जातिगत जनगणना की मांग। 2011 की जातीय जनगणना पर फंसा था पेच। इधर राज्य में 1015 स्वास्थ्य उपकेंद्रों का निर्माण जल्द होगा शुरू। नमस्कार, आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad के खास कार्यक्रम सुबह सवेरे। सुबह सवेरे में हम खबरों को लेते हैं अखबारों के पन्नों से। अखबारों में क्या छपा है और क्या है आपके लिए काम की खबरें, हम काम की खबरें आपके लिए ढूंढ कर लाते हैं। तो खबरों को शुरू करने से पहले मैं बता दूं, मैं आपके साथ हूं सुनील बॉबी, और निवेदन कर रहा हूं कि अगर आप हमारे इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को अगर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। चलिए खबरों की सिलसिला को अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहली खबर, मुख्यमंत्री कल चार सड़कों का करेंगे उद्घाटन। राज्य के तीन राज्य उच्च पथ एवं इसके बाईपास का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 25 अगस्त को करेंगे, यानी कल करेंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से होने वाले इस समारोह की कॉन्फ्रेंसिंग की तैयारी बिहार राज्य पथ पथ विकास निगम ने कर ली है और निश्चित तौर पर कल इसका उद्घाटन किया जाएगा। तेज रफ्तार के देखिए बड़ी खबर यह है वाहन चालकों के लिए और पथ निर्माण निगम के लिए। तेज रफ्तार के गुनहगारों की पहचान करेंगे कैमरे, यानी कि दुर्घटना कम करने के लिए राज्य सरकार और पथ विभाग निर्माण हमेशा कारगर काम कर रही है। एक नई खोज और नई पहल की शुरुआत कर रही है। ट्रैफिक पुलिस को जल्द मिलेंगे इंटरसेप्टर व्हीकल, इसमें रफ्तार मापने के यंत्र के साथ कैमरा भी लगा होगा। हम आपको बता दें कि तेज रफ्तार गाड़ियों पर अब कैमरे की नज़र होगी। बिहार पुलिस जल्द ही इंस्पेक्टर व्हीकल यानी गाड़ियों की रफ्तार मापने वाले उपकरणों की लैस वाहनों के साथ नजर आएगी। इससे न सिर्फ गाड़ियों की रफ्तार का पता चलेगा बल्कि उनके नंबर प्लेट भी इसके कैमरे में कैमरे की जद में होंगे। पहली बार बिहार पुलिस के बड़े बेड़े में इस इसे शामिल करने की तैयारी है। इसके लिए गाड़ियां मिल चुकी है और उपकरणों की खरीद हो रही है।
यानी कि निश्चित तौर पर बिहार में दुर्घटना और अन्य चीज़ों को रोकने के लिए यह कारगर होगा। सड़क सड़क दुर्घटना कम करने को भी चलाए जाएंगे खास अभियान। इधर बिहार के मुख्यमंत्री ग्यारह सदस्यीय टीम के साथ कल पीएम मोदी से जातीय जनगणना को लेकर मिले और उनका बयान आया है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का कि पीएम ने जातीय जनगणना की मांग नकारी नहीं है, उस पर मंथन चल रही है। नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी दलों के नेताओं की बातें सुनी, विचार का निर्णय, विचार कर निर्णय लेंगे, यानी कि वो अपने मंत्रिमंडल के नेताओं के साथ में विचार करेंगे और इसके बाद में वह निर्णय लेंगे। उन्होंने कहा है कि मुझे उम्मीद है हम लोगों की बात पर विचार कर प्रधानमंत्री निर्णय लेंगे। मुख्यमंत्री का कहना है कि निश्चित तौर पर हमें उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि हम लोगों की बातें प्रधानमंत्री के द्वारा सुनी गई है और निश्चित तौर पर उस पर निर्णय लेंगे और हम लोग का न्याय मिलेगा। बिहार के सभी दल बोले जातीय जनगणना राष्ट्र हित में जरूरी है। एक बह, बहुत ही बेहद दृश्य उस समय देखने के लिए मिला जब प्रधानमंत्री से मिलकर सबसे पहले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और बिहार के प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी यादव प्रधानमंत्री से मिलने के बाद सबसे पहले आगे निकले बाहर और निकलकर कुछ गुफ्तगू करने लगे। और क्या गुफ्तगू करने लगे यह बात मीडिया के सामने नहीं आ पाई है, लेकिन उस माहौल को देखकर ऐसा लग रहा था कि कुछ खास बातें चल रही है। काफी मुस्कुराहट के साथ बातें हो रही थी, लग ही नहीं रहा था कि बिहार में इस तरह से पक्ष विपक्ष आनाकानी ताना तानी चलता है। वहां सौहार्दपूर्ण उस दृश्य को देखने पर सौहार्दता नजर आ रही थी। अगर इसी प्रकार से सौहार्दता बिहार में अगर नजर आनी पक्ष विपक्ष की शुरू हो गई तो निश्चित तौर पर बिहार, बिहार में विकास की गाड़ी रुकेगी नहीं, बल्कि तेज रफ्तार से चलती रहेगी। इधर हम आपको बता दें कि जैसे ही इनकी गुफ्तगू हो रही थी प्रधानमंत्री के कक्ष के बाहर, वैसे जैसे ही मुकेश सहनी बाहर आते हैं तो कुछ अलग ही दृश्य देखने के लिए मिलता है। मुकेश सहनी के बाहर आते ही वे सीधे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीब जाते हैं, जहां से जो प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी यादव बात कर रहे थे थोड़ा पीछे की ओर हटते हैं और मुकेश सहनी को नजरअंदाज करते दिखते हैं। मालूम चलता है कि जिस प्रकार से मुकेश सहनी ने बीच बैठक में राजद का विरोध करते हुए, नेता प्रतिपक्ष का विरोध करते हुए बाहर चले गए थे, उसकी अभी भरपाई नहीं हो पाई है। अभी दोनों के बीच शायद मनमुटाव बना हुआ है, लेकिन यह जरूर है कि नीतीश कुमार, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और प्रतिपक्ष के नेता के बीच जिस प्रकार से प्रधानमंत्री के मिलने के बाद प्रधानमंत्री के कक्ष के बाहर दृश्य जो दिखाई दिया मीडिया में, वह सौहार्दपूर्ण था और निश्चित तौर पर बिहार की गाड़ी आगे बढ़ने की उम्मीद बताई जा रही है। पीएम से भेंट भेंट सीएम के विश्वसनीय नेतृत्व का परिणाम है। विजय चौधरी यानी कि बिहार के संसदीय कार्य मंत्री और पीएम से मिलने के बाद दिल्ली गए बिहार के प्रतिनिधिमंडल के संयोजक की भूमिका निभा रहे विजय कुमार चौधरी ने कहा कि यह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के विश्वसनीयता नेतृत्व का परिणाम है। इधर जानवरों की गणना की जा सकती है तो जातीय जनगणना क्यों नहीं? तेजस्वी यादव ने कहा कि जब जानवरों की गिनती की जा सकती है तो जातीय जनगणना क्यों नहीं हो सकता है? जाति विकास में बाधक नहीं बन सकती, जनक राम का कहना है। और इधर सभी दलों ने एकजुट होकर मांग की है, मुकेश सहनी का कहना है। बिहार के लिए यह ऐतिहासिक दिन है। अजय अजय कुमार का कहना है, विधायक दल के नेता हैं, कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के नेता हैं। इधर जिस धर्म में जो जातियां हैं सबकी गिनती हो, ईमान का कहना है। पूरे देश में गरीबों की पहचान होगी, सूर्यकांत का कहना है। आरक्षण का दायरा बढ़ाने को यह जरूरी है, महबूब। इधर समय समय पर क्यों उठती है जातिगत जनगणना की मांग, यह बहुत बड़ी मुद्दा है। 2011 की जातीय जनगणना पर फंसा था कानूनी पेच। इधर राज्य में 1015 स्वास्थ्य के उपकेंद्रों का निर्माण जल्द होगा। पहल प्रत्येक उपकेंद्र पर 75 लाख रुपए किए जाएंगे खर्च। स्वास्थ्य विभाग के निर्माण के लिए निविदा जारी होगी। और इधर सबसे बड़ी खबर पंचायत चुनाव को लेकर निकल कर आ रही है। पंचायत चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा आज अधिसूचना जारी किया जा सकता है और तमाम अटकलों पर विराम लग जाएगा। जैसा कि आपको तैयारी बता दें कि ग्यारह चरणों में चुनाव 24 सितंबर से 12 दिसंबर के बीच मतदान होना है और सभी जिलों का समय भी निर्धारण आज हो जाएगा। चुनाव की तिथि पर राज्य कैबिनेट ने 17 अगस्त को दी थी सहमति भी मिल गई है राज्य कैबिनेट के द्वारा और निश्चित तौर पर आज अधिसूचना जारी होने पर तमाम अटकलों पर विराम लग जाएगा। तो हमारे साथ आप बने रहिए और देखते रहिए कि कब अधिसूचना और किस प्रकार से जारी होता है, किस प्रकार से आचार संहिता की बातें कही जाती है, तमाम चीजों को हम अवगत कराएंगे। लेकिन उससे पहले हम बता दें कि एपीओ के पीटी रिजल्ट को संशोधन करे बीपीएससी हाई कोर्ट का यह निर्देश है। मुख्य परीक्षा स्थगित, कोर्ट की टिप्पणी के बाद बीपीएससी ने मुख्य परीक्षा स्थगित कर दिया। पटना हाई कोर्ट ने कहा बीपीएससी समझदार और जिम्मेदार संस्था है, समझनी चाहिए और इस पर रोक लगानी चाहिए। डीएलएड में डीएलएड में दाखिले के लिए आवेदन अब 10 सितंबर तक लगेंगे। सैन्य सिग्नल इंजीनियर्स कोर्स में पहली बार महिला कर्नल। ऐतिहासिक है, चयन बोर्ड ने 26 साल की सेवा पूरी कर चुकी महिला अफसरों की नियुक्ति को दी है मंजूरी। तो यह एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। और चेतावनी, अमेरिका 31 तक काबुल छोड़े। जैसा कि आप जानते हैं कि ये काबुल एयरपोर्ट पर अमेरिका का कब्जा है और तालिबानियों ने यह चेतावनी दी है कि इकतीस तक वह उस अड्डे को छोड़ दे। अमेरिका सेना समय सीमा के बाद भी भी रुकती है तो उसे अंजाम भुगतना होगा। यह चेतावनी यानी कि धमकी कहा जा सकता है। विद्रोह के आखिरी गढ़ पंजशीर में तालिबान को घेरा। इधर तीस हजार वेतन वाले भी ईएसआई दायरे में जल्द। उम्मीद जताई जा रही है कि फिलहाल इकतीस इक्कीस हजार तक वेतन पाने वाले ईएसआई के दायरे में हैं और बोर्ड मेंबर हरभजन सिंह का दावा, सितंबर में आएगा प्रस्ताव। समस्तीपुर में दो की हत्या, लाखों की लूट हुई है। कल्याण सिंह पंचतंत्र में विलीन हुई है। नमन।
राज्य में पंचायती राज के कार्य से अलग हुए बीडीओ साहब और डीडीसी साहब। आपको बता दें कि पंचायती राज के कार्य से प्रखंड विकास पदाधिकारी यानी बीडीओ साहब को अलग कर दिया गया है। अब उनकी जगह प्रखंडों में कार्यरत पंचायती राज पदाधिकारी ही काम को देखेंगे। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि इस संबंध में सोमवार को आदेश जारी कर दिया जाएगा। प्रखंड पंचायत राज्य पदाधिकारी को ही कार्यपालक पदाधिकारी के रूप में नामित किया जाएगा और इधर जिला परिषद में अब डीडीसी को मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी के रूप में नहीं रखा जाना है, इसके लिए अलग से पदाधिकारी तैनात किए जाएंगे। देश के खिलाफ जंग छेड़ना चाहते थे आरोपी, एनआईए का कहना है। भीमा कोरेगांव का मामला। इधर आपको बता दें कि बिहार के नियोजित शिक्षकों के ऐसे ऐसे मद से भुगतान होने वाले बिहार के नियोजित शिक्षकों के वेतन की आज जो पैसे हैं बिहार कैबिनेट के द्वारा जारी हो सकता है, अमाउंट मिल सकता है। शीघ्र ही जो तीन महीने का वेतन बकाया है उसका भुगतान भी किया जा सकता है। इधर बिहार के नियोजित शिक्षकों के तबादले को लेकर बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि बिहार के नियोजित शिक्षकों का तबादला लटक भटक गया है और यह तबादला अब शिक्षक नियोजन के बाद अगले वर्ष ही हो सकता है। फिलहाल इंतजार करने की जरूरत है, आवाज भी उठाने की जरूरत है। इधर बात कर लें तो बिहार में अब नियोजित शिक्षकों पर भरोसा बिहार सरकार को नहीं रह गया है। बीपीएससी की परीक्षा में प्रमोशन ना के बल्कि प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने के बाद उनको मिलेगा प्रमोशन, यानी कि उनको हेडमास्टर या प्रधान शिक्षक बनाया जाएगा। जबकि नियोजित शिक्षकों के द्वारा मांग किया जा रहा है कि शिक्षकों का जो नियम है उसका खिलाफ सरकार न करे, बल्कि प्रमोशन के आधार पर शिक्षकों को हेडमास्टर और प्रधान शिक्षक बनाया जाए। फिलहाल इस पर कोई सरकार की ओर से जवाब नहीं आया है, जैसे ही आएगा हम आपको अवगत कराएंगे। फिलहाल मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।